Welcome to student, this is एक। इस वीडियो का टॉपिक रहेगा tenth class CBSE board English subject का एक चैप्टर है A Question of Trust by Victor Canning. काफ़ी सस्पेंसफुल, काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी एक प्रकार से बोल सकता हूँ कि दिमाग हिला देने वाली स्टोरी है, सस्पेंस स्टोरी एक प्रकार से। और आप समझेंगे कि दिमाग से मारना किसे कहा जाता है। इससे संबंधित एक स्टोरी अभी हमने कवर किया है, द मिडनाइट विजिटर, वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी रही है। यदि अभी तक आपने उसको नहीं देखा है तो पूरे चैनल, मतलब जो पूरा कोर्स है उसकी प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल कर दूंगा। आप उसमें जा कर के पूरे कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। ट्वेल्थ क्लास का कोर्स भी आपको चैनल पर अवेलेबल मिल जाएगा यदि कोई आपका फ्रेंड होता है तो। और बी ए एम ए तक का कोर्स आपको यहाँ पे चैनल पर मिलता है। मुझसे जुड़े रहने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि तुम्हारे बिना ये चैनल अधूरा है। सबसे पहले इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला कैरेक्टर है Horace Denby, a very different kind of thief. ये बहुत ही अजीब सा चोर है, है ना। कैसा चोर है ये बताऊंगा मैं आगे। रेस्पेक्टेबल, सम्मानित व्यक्ति है, बट नॉट कंप्लीटली ऑनेस्ट, लेकिन ईमानदार नहीं है। चोर है, अजीब सा चोर है और समाज में इसकी इज्जत भी है, लेकिन ईमानदार नहीं है, थोड़ा बहुत फ्रॉड कर दिया करता है। Lover of rare and expensive books, ये इसका एक शौक है। ये बहुत ही महंगी सी और बहुत ही यूनिक सी किताबों का कलेक्शन करने में इंटरेस्टेड है। पढ़ता नहीं है, कलेक्ट करता है बस, ठीक है। महंगी महंगी किताबों को कुछ भी हो कलेक्ट करता है। Befooled by a young pretty lady, और एक दूसरा, दूसरी चोर है जो एक जवान सी खूबसूरत सी औरत है, वो उसको बेवकूफ़ बना देती है। <laughs> कहानी कुछ ऐसी है, ठीक है। दूसरा कैरेक्टर है इसके अंदर आपका द वुमेन थीफ, वो एक औरत चोर, एक क्लेवर लेडी, एक बहुत ही चालाक है, गुड एक्ट्रेस, बहुत बढ़िया एक्टिंग करती हैं, एन एक्टिव माइंड, उसका दिमाग बड़ा शातिर है, having a great sense of humour, और मजाक भी बहुत बढ़िया ढंग से करती है, मतलब किसी को बेवकूफ़ बना सकती है वो, उसके क्या ना हाथ का खेल है। अब यहाँ देखिए, एक चोर दूसरे चोर को धोखा देगा, इसलिए इस चैप्टर का नाम है question of trust. Question of trust का मतलब होता है विश्वास पे क्वेश्चन। चोर चोर को धोखा दे रहे हैं, कहते हैं ना चोर चोर तो मौसेरे भाई होते हैं। चोरों की एक पॉलिसी होती है कि चोर किसी दूसरे चोर को ठगेगा नहीं, लेकिन यहाँ पे चोर चोर को ही ठग रहा है। तो यहाँ पे बड़ा सस्पेंस क्रिएट हो जाता है। और हॉरेस डेनबी जिसको ठगा गया है, उसके जीवन में एक ऐसा पल भी आता है जो विश्वास नहीं कर पाता कि यार एक चोर ने मुझे, जो मैं खुद चोर हूँ, उसको ठग लिया, बिलीव नहीं कर पाता इस बात को, ठीक है। चलिए स्टोरी को शुरू करते हैं।
Horace Danby about fifty, Horace Danby जिसकी उम्र लगभग पचास साल है, अनमैरिड, शादी नहीं हो रखी है, लिविंग विद अ हाउस कीपर, एक नौकर के साथ रहता है अपने घर के अंदर, who is worried about his health, और ये पचास साल की उम्र हो गई है तो इसकी हेल्थ डेफिनेटली डिटीरियोरेट हो रही होगी, कमज़ोर हो रही होगी, तो उसको लेकर के चिंतित हैं। स्पेशली विद हे फीवर, इसको एक परमानेंट बीमारी है हे फीवर। हे फीवर एक ऐसी बीमारी होती है जो ऐसे लोग होते हैं जो डस्ट, धूल वगैरह को लेकर के सेंसिटिव होते हैं, मतलब गले में या नाक में उसको इन्फेक्शन चलती रहती है, तो खांसी, जुकाम, छींक, ये सारी चीज़ें चलता है उसको। ये नॉर्मल बारह महीने का पेशेंट है वो, ऐसा मान सकते हैं। He robbed once a year. अब ये चोर डिफरेंट क्यों है? क्योंकि ये साल भर में केवल एक चोरी करता है, रेगुलर चोरी नहीं करता, एक चोरी करता है, बड़े वाली चोरी करता है, लाखों करोड़ों की चोरी करता है। एक बार चोरी करके फिर पूरा साल मौज करता है, ठीक है। फॉर बाइंग एक्सपेंसिव बुक्स, और इसका जो शौक है महंगी महंगी किताबों को खरीदने का, उसको पूरा करता है, और अदर एक्सपेंसेस, और जो दूसरे जीवन में इसको दूसरे छोटे मोटे खर्चे उनके लिए ये एक चोरी करता है साल भर के अंदर। इट्स जुलाई सनशाइन, जुलाई का महीना है, सूरज बिल्कुल बढ़िया तमतमा रहा है। ही फेल्ट श्योर, उसको पक्का पता चल चुका है that this year is going to be a good one, कि इस साल वो बढ़िया चोरी कर लेगा, है ना। For two weeks he had been studying the house at Sotover Grange. Sotover Grange में एक घर है, काफ़ी रईस घर है, और उसके बारे में लगभग वो दो हफ्ते से पूरा रिसर्च कर रहा है, क्योंकि सोट ओवर ग्रेंज काफ़ी पॉपुलर घर है, तो इसके बारे में न्यूज़पेपर के अंदर भी काफ़ी कुछ छपा हुआ है। इसके अंदर कितने कमरे हैं, किचन किस साइड में है, बेडरूम किस साइड में है, ये सारी बातें वहाँ पे न्यूज़पेपर में है। तो ये इन्फॉर्मेशन वो कलेक्ट कर रहा है और चोरी करने की प्रिपरेशन कर रहा है, ठीक है। This afternoon the two servants who remained in the Grange while the family was in London for movies. आज दोपहर के बाद केवल यहाँ पे दो सर्वेंट रहेंगे इस घर के अंदर इसकी निगरानी करने के लिए, और बाकी पूरी फैमिली लंदन जाएगी मूवी देखने के लिए। There was about fifteen thousand pounds worth of jewels in the Grange safe. इस घर की जो सेफ है, जो अलमारी है, इसके अंदर लगभग पंद्रह हज़ार पाउंड के बराबर ज्वेलरी रखी हुई होगी, ऐसा सुनने में आया है, ठीक है। He could save five thousand for another year, और ये इतना पैसा है कि इसमें से लगभग पाँच हज़ार पाउंड्स वो अगले साल के लिए भी बचा सकता है। These new books, three new books are coming, और उसको पता चला है कि तीन नई किताबें भी आ रही है, तो वो भी खरीद लेगा। He open the kitchen door with its stolen key wearing gloves. अपने हाथों में ग्लव्स पहन करके उसने किचन का दरवाज़ा खोला चुराई हुई ताली से, ठीक है, जो वहीं पे टंगी हुई थी उसको लिया। A small dog that behave friendly, वहाँ पे एक डॉग है, कुत्ता है, और उसने उसको देखा तो कुत्ते को भौंकना चाहिए, लेकिन कुत्ता भौंका नहीं, उसने उससे फ्रेंडशिप कर ली, ठीक है। The safe was in the drawing room, और वो जो सेफ थी वो ड्राइंग रूम के अंदर थी, बैठक के अंदर थी। There was a great bowl of flower, bowl का मतलब यहाँ पर समझ लीजिए वेज मतलब गुलदस्ता है, वहाँ पे एक गुलदस्ते का बर्तन था। ऑन द टेबल, टेबल के अंदर। It created a little sneeze, आपको पता है कि इसको डस्ट से या पोलन्स जो होते हैं, धूल वगैरह मान लीजिए, या जो फ्लावर है उसके ऊपर जो पोलन्स लगे, छोटे छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं उनके संपर्क में आते हैं, इसके नाक में इन्फेक्शन होना शुरू हो जाती है, सेंसिटिविटी बढ़ जाती है इसकी, तो इसको छींक आ जाती है, छोटे वाली, हल्के वाली छींक आ जाती है। He had four hours before the servant return, उसके पास लगभग चार घंटे थे नौकरों के वापस आने तक, मतलब चार घंटे तक वो चोरी कर सकता था। He covered his nose with handkerchief to avoid sneeze, अपनी स्नीज, अपनी छींक को रोकने के लिए उसने अपने नाक के ऊपर अपना रुमाल बांध लिया। सडनली अ वॉइस केम, तभी एक आवाज़ आई, आस्किंग, और जिस आवाज़ ने पूछा, व्हाट इज इट, ये क्या है? ए कोल्ड और हे फीवर, ये क्या एक कॉमन कोल्ड है या ये हे फीवर है? हॉरेस डायरेक्टली रिप्लाइड, हॉरेस ये भूल ही गया था कि वो चोरी करने के लिए आया है, उसने सीधा जवाब दे दिया, हे फीवर, ये हे फीवर है। He noticed a woman was standing in the doorway with Seri, तभी उसने देखा कि जिसको उसने रिप्लाई दिया है वहाँ पर एक औरत खड़ी है उस कुत्ते के साथ जिससे वो अभी मिल के आया था, और कुत्ते का नाम है सैरी। वाज रबिंग अगेंस्ट हर, और उसने कुत्ते को इस प्रकार से अपने कंट्रोल में ले लिया है कि कुत्ता उसको अपना शरीर रगड़ रहा है, मतलब ऐसा लगता है जैसे कि वो कुत्ता और ये मालकिन आपस में बहुत पुराने से जानकार हैं, ठीक है ना। She moved to the fireplace, वो चूल्हे की तरफ चली जाती है, एंड मेंटेन हर ऑर्नामेंट्स, और जो भी वो कपड़े वपड़े पहने हुई थी उसको वो ठीक करती है। She said I can't expect a thief here in my absence, वो कहती है कि मैं घर पे नहीं थी तो इसका मतलब मैं ये तो एक्सपेक्ट नहीं कर सकती थी कि मेरे घर में एक चोर आ सकता है। मतलब वो ऐसे बिहेव कर रही है जैसे कि ये उसका घर है, उसने कुत्ते को भी ऐसे कंट्रोल कर लिया जैसे कि वो उसी का कुत्ता है, है ना। एक्टिंग देखिए क्या शानदार है। Horace try to frighten her, Horace ने उसको धमकाने की कोशिश की, डराने की कोशिश की, बट फेल्ट, लेकिन उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ा। As she was enough confident, उसने कहा कि क्या डराओगे तुम, क्या धमकाओगे, क्या कर लोगे तुम मेरा, ठीक है ना।
शी सेड, उसने कहा, that she would call the police, वो पुलिस को बुला लेगी, as he was trying to rob her, क्योंकि वो उसको लूटने की कोशिश कर रहा था, and society should protect from him, और सोसाइटी को इस प्रकार के चोरों से, मक्कारों से बचाने की ज़रूरत है। She picked up a silver box, उसने एक सिल्वर के डब्बे को उठाया, फ्रॉम द टेबल, टेबल से, and took a cigarette from it, और उसमें से एक सिगरेट निकाली। He offered a cigarette and lighter removing his gloves. अब इसने क्या किया, ही का मतलब है यहाँ पे मेल चोर जो है होरेस डेनबी, उसने क्या किया कि मैडम रुको, सिगरेट मैं पिलाता हूँ, लाइटर भी मैं आपको देता हूँ, ग्लव्स भी उतार दिए। मतलब आप समझ रहे हो कि अब इसने फ्लैटरी करना, चमचागिरी करना शुरू कर दिया ताकि इसकी जान बच जाए कुछ करके, क्योंकि वो औरत डर ही नहीं रही है, है ना। अब इतना बड़ा तो चोर ये है नहीं कि उसका मर्डर कर देगा, है ना, एक्सपर्ट तो है नहीं ना इस मामले में। तो ये अब क्या कर रहा है, उसकी चमचागिरी कर रहा है कि मैडम बस हाथ जोड़ रहा हूँ, जाने दो मुझे, ठीक है ना। She wished to she wished to wear all the jewels in the safe, और उसने कहा चलो ठीक है मैं तुमको छोड़ दूंगी, तुम एक काम करो, जाओ मेरी अलमारी में से जितनी भी ज्वेलरी है सारे उठा करके लेकर के आओ, क्योंकि मैं उनको पहन करके देखना चाहती हूँ, है ना। मेरे हस्बैंड बाहर गए हुए हैं और मुझको एक बार देखना है उन सारी ज्वेलरी को पहन करके कि मेरे हस्बैंड को वो कैसी लगेगी, है ना। एंड फॉरगॉट द पासवर्ड. और फिर हॉरेस डेनबी ने कहा कि अच्छा तुम मुझसे अलमारी में से वो सारी ज्वेलरी इसलिए मंगवाना चाहते हो क्योंकि मुझे पता चल चुका तुम्हें अपनी ही सेफ का पासवर्ड नहीं पता है, तुम भूल गई हो। उसने कहा यार तुम तो बड़े स्मार्ट हो, लेकिन जब तुम्हें इतना पता ही चल गया कि मैं पासवर्ड भूली हुई हूँ तो जाओ और सारी ज्वेलरी लेकर के आओ और फिर मैं तुमको छोड़ दूंगी, ठीक है। So she said break the safe and bring them and go freely. उसने कहा जाओ, तुम्हें जैसे भी तोड़ना है, खोलना है, जो भी करना है, सेफ को जाओ, ये मेरी जिम्मेदारी है, मेरी अलमारी है, टेंशन मत लेना, जाओ तोड़ो फोड़ो जो भी करना है करो और फिर मुझे सारी ज्वेलरी दे करके भाग जाओ, मैं तुम में कोई केस वेस नहीं करूँगी, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हो कितनी स्मार्ट है। By the noon of the third day, दो दिनों तक कोई मामला नहीं हुआ। तीसरे दिन की दोपहर को ए पुलिस मैन अरेस्टेड हिम, एक पुलिस वाला आया और उसने हॉरेस डेनबी को अरेस्ट कर लिया for the jewel robbery in Shotover Grange, क्योंकि सोट ओवर ग्रेंज जो बिल्डिंग थी उसके अंदर सारी की सारी ज्वेलरी की चोरी हो चुकी थी। As his fingerprints were left on the safe and on the other places in the room, क्योंकि हॉरेस डेनबी ने जो सिगरेट पिलाई थी मैडम की, जो खातिरदारी करने की कोशिश की थी, उस टाइम पर उसने अपने ग्लव्स उतार दिए थे, अलमारी को बिना ग्लव्स के खोला था और इधर उधर जितने भी चीज़ें थी उन सब पे उसी के फिंगरप्रिंट थे, तो पुलिस ने उसको धर दबोचा। He explained that she an expert in her thievery profession, उसने कहा कि नहीं मेरी गलती नहीं है, एक औरत थी और उसको मैंने सारी चीज़ें दी और वो वाइफ ऑफ द ओनर, उस घर की जो मकान मालिक थी, ये उनकी पत्नी थी, उसने मुझे ऐसा कहा था। The story was considered nonsense. Police वालों ने कहा अच्छा बेवकूफ़ बना रहा है, एक तो चोरी कर रहा है, ऊपर से बेवकूफ़ भी बना रहा है, कौन सी बढ़िया कहानी सुना रहा है। Now Horace is the assistant librarian. अब होरेस जेल के अंदर एक असिस्टेंट लाइब्रेरियन है, किताबों के बीच में रहता है। एंड गेट्स एंग्री, और बहुत ही जल्दी गुस्सा हो जाता है। When everyone talks, when anyone talks about honour among thieves, जब कोई कहता है कि चोर चोर मोसरे भाई होते हैं, चोर चोर आपस में किसी को धोखा नहीं देते, तब ये गुस्सा आता है कि नहीं झूठ बोल रहे और चोर भी आपस में धोखा देते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care, God bless you.